हमारा मिशन है कि देश में 400 सीट जीती जाए। हमारा मिशन है कि bihar के अंदर भी 40 सीटें हम जीतें। इसके लिए हर सीट हमारे लिए महत्वपूर्ण है और उस पर हम लोग काम कर रहे हैं। और यही वजह है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का ये दौरा ऐतिहासिक है, क्योंकि पिछली बार जब वो आए थे तब हमारी गठबंधन की सरकार थी, लेकिन अब जब वो आ रहे हैं तो वो सरकार बदली है, लेकिन उसके बाद सारी परिस्थिति भी बदली।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda 3 जनवरी को वैशाली लोकसभा प्रवास पर आ रहे हैं। इसको लेकर कई तरह के कयास लगाया जा रहा है। bihar में सत्ता पक्ष के लोगों का कहना है कि bjp वो हर हथकंडा अपनाती है जो कि आगे आने वाले चुनाव में उसका साथ देता है। साम दाम दंड भेद कई तरह की चीज़ें जो हैं bjp अपनाती है। इसी क्रम में bihar सरकार में पूर्व मंत्री Shahnawaz Hussain ने कहा कि राष्ट्रीय अध्यक्ष हम लोगों के JP Nadda bihar आ रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि 2024 में लोकसभा चुनाव होना है। 40 से में से 40 सीट को कैसे जीतना है, उस पर कैसे मेहनत करना है, इस पर वो बातें भी बताएंगे। पहले सुनिए आप कि क्या कुछ कहना है bihar सरकार में पूर्व मंत्री Shahnawaz Hussain का।
ये भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री जगत प्रकाश नड्डा जी कल वैशाली आएंगे और वैशाली में उनका वो लोकसभा का प्रवास होगा। हमारा मिशन है कि देश में 400 सीट जीती जाए। हमारा मिशन है कि bihar के अंदर भी 40 सीटें हम जीतें। इसके लिए हर सीट हमारे लिए महत्वपूर्ण है और उस पर हम लोग काम कर रहे हैं। और यही वजह है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का ये दौरा ऐतिहासिक है, क्योंकि पिछली बार जब वो आए थे तब हमारी गठबंधन की सरकार थी, लेकिन अब जब वो आ रहे हैं तो वो सरकार बदली है, लेकिन उसके बाद सारी परिस्थिति भी बदली। अभी राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का ये दौरा कुरहनी और गोपालगंज जीतने के बाद भारतीय जनता पार्टी और bihar उस जश्न में है कि हमने महागठबंधन को दोनों जगह पराजित किया। उसके बाद राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का ये दौरा है और इस दौरे में बहुत उत्साह है। लोकसभा में भी हम लोग bihar की 40 से 40, 40 की 40 सीटों पर मेहनत कर रहे हैं और सब जगह विजय पताका फहराने की कोशिश कर रहे हैं। हमें पूरी उम्मीद है कि जिस तरह हम कुरहनी और गोपालगंज जीते, उसी तरह लोकसभा में भी पिछले बार हम लोग नरेंद्र मोदी जी के नाम पर उनचालीस सीट जीते थे और इस बार एक सीट जो बच गई थी वो भी जीतेंगे। चालीस की चालीस सीटों पर हमने मेहनत शुरू कर दी है और जीतेंगे।
आप मेहनत कर रहे हैं, nitish kumar भी मेहनत कर रहे हैं, यात्रा पर निकल रहे हैं पाँच तारीख से पूरे bihar का नब्ज टटोलने के लिए।
वो तो सरकारी यात्रा है। हाँ,
हम्म। nitish kumar की यात्रा होगी कि bihar में विकास का काम कितना हुआ है?
नहीं नहीं, वो तो bihar सरकार की यात्रा है।
हाँ, कर तो रहे हैं nitish kumar से।
जी जी, नहीं नहीं, तो bihar सरकार की यात्रा है, उसमें सारा जैसे राहुल जी निकले हुए हैं भारत जोड़ो यात्रा पे, वो यात्रा जो है वो कांग्रेस पार्टी की यात्रा है।
हम्म।
हम लोग तो सुबह से शाम अब bjp ऑफिस आ जाएं, हमारा एक नेता भी चैन से नहीं बैठता। हम लोग तो रोज़ यात्रा पे निकल जाते हैं। अभी मोतिहारी जा रहे हैं, अब उसको भी हम बताएं मेरी मोतिहारी की यात्रा है। तो हम लोग तो, हमारा वर्कर चुनाव के वक्त में नहीं जगता है। भारतीय जनता पार्टी 24/7 काम करती है और हमारे कार्यकर्ता बूथ से यानी ये पन्ना प्रमुख से लेके राष्ट्रीय अध्यक्ष तक बराबर मेहनत करते हैं। तो हम लोग कर रहे हैं। जहाँ तक nitish kumar जी की यात्रा है तो पहले भी शराबबंदी के विषय को लेकर कई जगह यात्रा उनकी हुई थी, वो सरकारी यात्रा थी। अभी भी शायद सरकार की तरफ से ही वो जा रहे हैं, जिसमें सामने जीविका दीदी बैठी होंगी, मंच पर मंत्री लोग बैठे होंगे और उसमें वो शराबबंदी और अन्य विषय पर बोलेंगे। तो सरकार में है तो वो तो जाना ही चाहिए सब जगह उनको।
लोगों की समस्याओं का निराकरण हो जाएगा, कह रहे हैं ऑन द स्पॉट।
देखिए, पिछले 35 आप देख लीजिए, लालू जी और नीतीश जी मिलके सरकार तो उन्हीं की है, हम लोग तो सहयोगी दल थे उसमें। जो मुख्यमंत्री होता उसी के नाम से सरकार जानी जाती है। तो पहले लालू जी राबड़ी जी की सरकार, फिर nitish kumar जी की सरकार। तो जो समस्या का हल हुआ उसका क्रेडिट तो लेती है वो सरकार दोनों मिलकर, लेकिन जो समस्या बची हुई है उसका जिम्मा कौन लेगा? उसका निराकरण हम जरूर करेंगे जब 2025 में हम लोग सरकार में आएंगे।
तो सुना आपने कि क्या कुछ कहा या आपको बता दें कि यही नहीं, उन्होंने bihar सरकार पर भी हमला बोलते हुए कहा है कि जिस तरह से सरकार आए दिन नियुक्ति पत्र बांटती है, लोगों को रोजगार देने के नाम पर ठगने का काम कर रही है, तो आए, आए दिन जनता सब कुछ देख रही है और समय आने पर बेहतर जवाब देगी। वहीं nitish kumar की यात्रा पर भी उन्होंने कहा कि इससे पहले वो कई यात्रा निकाल चुके हैं, लेकिन उसका कोई फायदा bihar में हुआ नहीं। इस यात्रा से भी bihar को कुछ फायदा होने वाला नहीं है। इस खबर बस इतना ही। बने रहिए news4nation के साथ। अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए। धन्यवाद।